दोस्तो हम है राम नगर के किले के मुख्य द्वार पे ये भारत के चुनिंदा राजाओं में से हैं, जिनके वनसद आज भी जिन्दा हैं दोस्तो हम गंगा व्रीच पे हैं और देखे। Ryuky के ट्रमा सेंटर के पास से गुजर रहे हैं दोस्तो चित्रकारिया नकासिया आप देख रहे हैं दिवालों पर कि इस तरह मोदी जी ने करवाया हुआ है यूँ ही बढ़ते बढ़ते दोस्तों अब हम आ गया है बनारास हिंदू इन्वर्सिटी के पास यानि उसके मुख्यद्वार पे दोस्तों इन्टी तो पाउर पॉइंट इ पारखानों मेंसे दोस्तों यह कहें जो बनारस में इस्तित है हम उसके मुख्यद्वार के सामने से गुजर रहे हैं दोस्तों फाइनली हम आ चुके हैं ब्रास रेलेवे स्टेशन पे जहां से हमें टेन पकड़ना है अपने गंतब यानि मैहर माता के धाम की जाने के लिए म दोस्तों देख रहें की प्लाइध प्रीटा से खुबसूरत है साफन रहे है एह करे पहले पहले यह दिख रहे ह् थी फाम नहींति के agility की सामने हमारा चैन खड़ी वहीं गंदगी नहीं है तो दोस्तों इस तरह से अब हम महियर स्टेशन के लिए बनारा से रवाना हो चुके हैं एक चीज आपको पता दें दोस्तों कि पुरानी कहावत है कि जब तक बुलावा आपका नहीं आएगा आप उनके धाम पे नहीं जा सकते हैं और यह सत्य बात है दोस् दोस्तों हम रात के समय स्टेशन पर पहुचे हुए हैं तो इसलिए हमने आपको होटल दिख रहा है जो गेस्ट हाउस कह सकते हैं आप इसे कि महियर जो धाम है वहां से 1.5 किलिम्टर पहले है और यहां बहुत सारे आपको गेस्ट हाउस हैसे मिल जाएंगे और महियर धाम जहां से वहां नजदीक जाएंगे फूल माला बेचने वाले वह भी आपको सोने और नहाने दोने की पुड़ी ब्योस्ता देते हैं जिसका चार्ज तो नहीं लेते लेकिन उसका पूरा चार्ज आपको प्रसाद देते उसमें रख लेते हैं पचास रुपय का प्रसाद आप लेंगे तो उनकी ब्योस्ता अच्छी नहीं थी इसलिए दोस्तों हमने वहां नरुकर के यहां पे इस गेस्ट हाउस में रुकने का फैसला किया है रात का समय देखी रहे हैं कि हम रात में पहुचे हुए हैं दोस्तों यह जो जितने भी आर्टोड फोर विलर आपको को दीख रहे हैं जो गाडिया जा रही है जिनका ट्रेन अपस यहां पे रात में पहुचा हुआ है वह धाम को जा रहे हैं तो कुछ लोग गेस्ट हास लेते हैं कुछ लोग नहीं लेते हैं तो रात हो गया है तो हम करने के बाद इसाद की तो अर्ली मॉनिंगTy चार बज़ पुरी तरह से रोसनी नहीं हुई है तो देख रहे हैं किस तरह बत्ती में रोसनी से पुरा नहाया हुआ है यह सेल्टर होम बना हुआ है जहां पर कि हम प्रतिच्छा कर सकते हैं विश्राम कर सकते हैं जो रात में पहुंचते हैं जो रात में चढ़ाई नहीं करना चाहते हैं दोस्तों सामने एक चोटा सा और मुखिदार है जहां से उपर चड़ने के लिए सीडियां स्टार्ट हो जाएंगी तो दोस्तों करमशा करमशा हम उन सीडियों के तरफ देखिए कि बढ़ रहे हैं और हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं दरसनार्थी हैं वो भी करमशा करमशा सीडियों के तरफ बन रहे हैं और देखिए इसका जो गेट है वो भी काफी अच्छे पत्थरों से निर्मित किया गया है और देखिए द्वारपाल भी बनाये गए हैं मतब उतना कासी पूरी तरह से खुबसूर्टी बनाई गई है तो दोस्तों शामन का महीना नहीं भी चुका है या नौरात का समय नहीं है इसलिए थोड़ी थोड़ी हाँ कम है आप देखे रहे किस तरह रास्ते भी चढ़ाई हैं या फिर एलिवेटर से जा सकते हैं जिसको आप रोपिवे कहते हैं तो हमने सीडियों के द्वारा ही जाने का फैसला किया क्योंकि हमा के दरसन को गया है तो थोड़ी सी महनत तो बनती है आगे देख रहे हैं कि मंदिर के जितने नजदी का आगरे भीड बढ़ती जा रह हैं हैं और भीड जादा तो नहीं है लकिन इतनी है कि आपको वेट करने की जरूरत पड़ रही है सामने आपको दिख रहा है माता का मंदिर यानि उनका गर्वगरी और किस तरह लोग अपने पारी का इंतजार कर रहे हैं सिर्यों कराओ के बगल में आप देख रहे हैं कि य इन्होंने अपनी मन्नत मांगी होती है वो चूनर जो भी चीजे चड़ानी होती है जो उन्होंनों मांगा होता है वो इस तरह चड़ती है मंदर में ऐसी कोई प्रसाद आपको चड़ती है बागी कि जो चीजे होती है वो इनी सब बगल में होती है आप देख रहे हैं पुर पूरी हो जाए तो फिर से हम माता के दर्बार में वापस आएंगे दोस्तों यह देख रहे हैं कि पहाड़े पे उनका बसेरा है तो यह बकायते रेलिंग गोलिंग बना दीगे किनारे की किसी तरह की दुर्ग हटना यहां पर नहों आप देख रहे हैं गर्विगरी उनका कर दर्शन कर चुके हैं अब आराम करने के लिए पीछे की तरफ हैं कोई बैठा हुआ है कोई खड़ा है कोई और भी दर्शन करने की बेश्ता है यह बहुत सारे लोग जो ठक चुके हैं तो यह पिछला हिसा देख रहे हैं जैमार सारदा लिखा गया है यह पीछे का इसा ह जहां से दर्शन करने एक बाद जो लोग निकल के आ रहे हैं तीसते तरह देख रहे हैं यह वह लोग है जो दर्शन पूर कर चुके हैं सामने देख रहें खुबसूरत सा है रेलिंग वली बखादी लगा दी गई है सब कुछ है और यह देखिए दोस्तों अब हम यह तीसरे हिस्से में आ चुके हैं मंदर के दो तरफ से हमने आपको दिखा दिया है पिछला भी आपको दिखा दिया यह बगल का हिस्सा है इस दिन भर हमारी हो शेवा करते हैं मा से दर्शन कराने में तो रेलिंग देख रहे हैं कि इस तरह लगाएगी ताकि किसी द्रुगटना नहों और धूंद आप देख रहे हैं कि अभी सूबा का वक्त है पुरी तरह से रोसनी नहीं हुए तो ऐसा लग रहा है कि जैसे की प हम आपको लेट साइस से दिखा रहे हैं कि किस तरह लोग अपने कतार का इंतजार अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं मंदर के अंदर जाने के लिए माता के दर्शन के लिए दोस्तों आईए चली हम आपको दिखाते हैं जहां से मंदर की जहां से शिडिया खत्म होती है औ को लेकिन उपर का देख लीजिए किस तरह से ये कतार लगी हुई है पीछे दोस्तों ये सेल्टेथ होम टाइप का बना हुआ है तक धूप में बारिस में या ठंड में लोग बच सके आराम कर सके और बैठ सके कुछ देर उसके बाद यहां से फिर नीचे चड़ाईयां सुर्प करती हैं क्योंकि एक पर चड़ने मठकान दोस्तों ये माता रहने के देख लिए कितनी खुबसूरत तस्वीर बनी हुए जाकी बनी है उपने सेवर पर सवार है तो दोस्तों हमारे जर्णी खत माता का दर्सन कर चुके हैं इसलिए हम नीचे उतरने के लिए वापस आ रहे हैं नीचे आने के लिए दोस्तों ये दूसरा रास्ता है जिस रास्ते से हम चड़के आते हैं उस रास्ते से वापस नहीं गुजरते हैं ये दूसरा रास्ता है तो दूसरे रास्ते देख रहे ह अगर पसंद आए दोस्तों कमेंट कीजिएगा आप सेयर कीजिए और जो नए दोस्त है दोस्तों वो सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल को दोस्तों मिलते हैं आएसे ही किसी यूनिक